हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ। दोस्तों, आपने कई तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स अपने वीडियो पे लगाए होंगे और आपने कई सारे ऐसे वीडियो भी देखे होंगे जिसमें बहुत सारे आपको जो क्रिएटर हैं ये बताते हैं कि आप अपने वीडियोस पर व्यूज़ कैसे बढ़ाएंगे। आपने कई सारे टिप्स एंड ट्रिक्स अपना लिए, फिर भी आपके वीडियोस पर व्यूज़ नहीं आ रहे। तो आखिर आप गलती कहाँ कर रहे हैं? ऐसी ही आपसे कौन सी गलती हो रही है जिसके वजह से आपके वीडियोस पर व्यूज़ आ ही नहीं रहे हैं या आ रहे हैं तो रुक जा रहे हैं। तो आप ऐसा क्या करें कि आपके वीडियोस पर व्यूज़ आए। तो उसके लिए आज मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने जा रहा हूँ जो आपके लिए काफ़ी कारगर साबित होने वाला है। तो बने रहे इस वीडियो में, पूरा वीडियो देखें, आपको समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या बताने जा रहा हूँ। अगर आप ये वीडियो यहीं स्किप कर देते हैं तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी और आपको ये वीडियो का लाभ नहीं हो पाएगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक सिंपल ऐप की मदद लेनी होगी जिसका नाम है vidIQ। और आपने ये सुना ही होगा, इसका नाम आपने बहुत सारे क्रिएटर के वीडियो में सुना होगा। दोस्तों ये ऐप आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है और ये ऐप आपके वीडियोस पर व्यूज़ लाने के लिए काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन भी हो सकता है। तो बात करते हैं उस ऐप की, आपको उस ऐप के थ्रू क्या करना है। और दोस्तों मैं आपको ये पहले बता देता हूँ कि आपको ये बात हमेशा याद रखनी होगी कि आपके वीडियोस पर अगर सर्चेबल टेक्स्ट नहीं होंगे तो कभी आपके वीडियोस पर व्यूज़ नहीं आएंगे। आप हमेशा कोशिश करें कि आपके वीडियोस पे जो भी टेक्स्ट है वो सर्चेबल टेक्स्ट हो, यानी लोग उस तरह के टेक्स्ट सर्च करते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ, जैसे व्यूज़ कैसे बढ़ाए, एक जैसे ये टैग हो गया, ठीक है। अब आप लिख देंगे कि व्यूज़ कैसे बढ़ता है और ये कोई सर्चेबल टेक्स्ट होगा ही नहीं, तो जाहिर सी बात है कि आपके वीडियोस पर व्यूज़ नहीं आएंगे। तो उसके लिए मैं आपको अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू बताता हूँ कि आपको क्या करना है और जो vidIQ जो आपको ऐप है उससे क्या फ़ायदा होने वाला है। तो बने रहे इस वीडियो में। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि आपके वीडियोस पे अगर सर्चेबल टेक्स्ट नहीं रहेंगे तो आपके वीडियोस पर व्यूज़ आने के चांस काफ़ी कम रहेंगे और उनके वायरल होने का भी चांस काफ़ी कम रहेगा। तो इसके लिए आपको जो एक ऐप की ज़रूरत होगी जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के शुरुआती दौर में ही बताया है, उसका नाम है vidIQ। और आपको ये प्ले स्टोर पे इजीली मिल जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं ये मेरे पास अवेलेबल है और ये आपके पास भी होना चाहिए। आइए बात करते हैं कि आपको क्या करना है। और इसमें आपको एक क्लियर SEO आपको देखने को मिलेगा जो कि वीडियोस में व्यूज़ लाने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है। तो आइए बात करते हैं उसके बारे में। तो आपको क्या करना है, जैसा कि देख सकते हैं कल का मैंने जो वीडियो अपलोड किया था और मैं अपना जितना भी सर्चेबल टेक्स्ट होता है यहीं से इसमें अपने वीडियो में एडिट करके डालता हूँ। तो आपको भी इसी की मदद लेनी है।
और ये जेन्युइन तरीका है दोस्तों, आपको इसमें किसी तरह का कोई भी इनवैलिड एक्टिविटी देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको जो भी आप वीडियो अपलोड करेंगे आपको इसमें दिखाई देगा कि ये जो आपने वीडियो अपलोड किए हैं उसके बारे में आपको सब कुछ यहाँ एक क्लियर कट इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं टाइटल मैंने जो लिखा है और मेरा जो डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा। अब बात करते हैं जो आपको कीवर्ड लगाने हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा। जैसा कि देख सकते हैं मैंने तो अपना कीवर्ड सब लगा दिया है, तो आप नया कीवर्ड अपने जो है वीडियो पे कैसे लगाएंगे, तो आपको जैसा कि दिखाई दे रहा होगा कीवर्ड के नीचे आपको रिकमेंडेड कीवर्ड दिखाई दे रहा होगा। तो आपको ये करना है कि आपको ऐसे सेलेक्ट कर लेना है तीनों। रुकिए, जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब पे, जैसा कि आपको दिख रहा होगा रिकमेंडेड कीवर्ड, आपको तीनों प्लस वाले जो आइकन दिख रहा है उस पर क्लिक करके पब्लिश कर देना है, तो ये आपके वीडियो में ऐड हो जाएगा। और ऐसे जब तक ये रिकमेंडेड करेगा तब तक आपको वो अपने जो है आपका कीवर्ड आपको लगाते रहना है और पब्लिश करते रहना है। और आपको यहाँ आपको एस सी ओ देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये ज़्यादा से ज़्यादा छियालीस अड़तालीस जाता है। इतना करने के बाद आपको मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ ये कह सकता हूँ कि आपके वीडियोस पर व्यूज़ आएंगे। अगर आपके वीडियोस पे सर्चेबल टेक्स्ट नहीं रहेंगे तो व्यूज़ नहीं आएंगे, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। तो आपको यहाँ से सर्चेबल टेक्स्ट देखने को मिलेगा दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसमें आपको चेक लिस्ट एक तरह का देखने को मिलेगा, जैसा कि इसमें आपको बताता है कि टाइटल लेंथ कितना रहना चाहिए, साठ रहेगा तो आपको यहाँ ग्रीन दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन लेंथ में मेरा ग्रीन है, टेक्स्ट लेंथ आप देख सकते हैं। और ऐसा आप देख सकते हैं, आपको यहाँ एक चेक लिस्ट भी आपको देखने को मिलेगा जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा है। तो आप इसका फ़ायदा ज़रूर उठाएं। और इस जो आप जिस ऐप की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम एक बार आप और सुन ले, बीड आई क्यू नाम है इसका, और आपको ये प्ले स्टोर में इजीली मिल जाएगा। तो इसके बारे में मैं आपको और आगे बताता हूँ, बने रहे इस। उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अब इससे मैं आपको एक निष्कर्ष बता देता हूँ वीडियो के अंत में कि आपको क्या करना है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि आपके वीडियोस पे अगर सर्चेबल टेक्स्ट नहीं रहेंगे तो जाहिर सी बात है आपके वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आएंगे। तो आप सर्चेबल टेक्स्ट कहाँ से आपको मिलेगा, उसके लिए मैंने आपको एक ऐप की मदद लेने बोली जिसका नाम है बीड आई क्यू। उसके मदद से आपको जितना भी रिकमेंडेड टेक्स्ट दिखाई देगा आप उसे हमेशा एडिट करके अपना पब्लिश उसे करें। तो जितना भी आपका जितना करेक्टर है, यानी पाँच सौ करेक्टर होता है, आप तो जानते ही होंगे टेक्स्ट में, और उतना हो जाने के बाद आपको उसे पब्लिश कर देना, वो आपका जितना भी उसमें टेक्स्ट दिखाई दे रहा है सब सर्चेबल टेक्स्ट है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और इसी तरह के अगर आप और भी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।